हेलो फ्रेंड्स, आज मैंने एक प्रोडक्ट ऑर्डर किया है जिसका मैं इस वीडियो में रिव्यू करने वाली हूँ। तो चलिए फिर देखते हैं क्या निकलता है इस बॉक्स में। तो ये एक बहुत ही वायरल प्रोडक्ट चल रहा था गुजिया मेकर। तो मेरे को लगा अभी फेस्टिवल सीज़न आने वाले हैं, क्यों ना मैं भी इसका एक रिव्यू कर लूँ। अगर ये काम का होगा तो आप लोगों के ये काम आ सकता है। तो ये प्रोडक्ट मैंने मीशो से मंगाया है, अगर इसका लिंक आपको चाहिए होगा तो वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड, ये कुछ ऐसा दिखता है। इसकी प्लास्टिक क्वालिटी ओके ओके है, ना कि बहुत ज़्यादा अच्छी है और ना ही बहुत ज़्यादा ख़राब है। चेक करते हैं कि ये जिस काम के लिए मंगाया गया है, यानी गुजिया मेकर जो है ये गुजिया बनाती भी है या नहीं बनाती है। इसमें गुजिया के साथ साथ पूड़ी बनने का भी ये सेटअप बना हुआ है। तो पूड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक ट्रिक निकाली है कि हम जो ये पॉलीथीन है इसको लेके इसमें ऑयल लगा के तब इसमें हम रखेंगे। क्या होता है कि जो आटा होता है ये इसमें चिपक जाता है और पूड़ी बन नहीं पाती है। तो आज मैंने ये ट्रिक निकाली है इसके लिए कि हम इसमें पॉलीथीन रख के जैसे हम पापड़ बनाते हैं वैसे कुछ ट्राई करेंगे पूड़ी बनाने का इसमें। तो अब इसमें हम टेस्ट करते हैं कि इसमें पूड़ी जो poorimaker इसमें दिया हुआ है उससे पूड़ी बनती भी है कि नहीं बनती है। गुजिया बनाने के लिए हमें ढेर सारी पूड़ियाँ बनानी होती है। तो ये हमने एक छोटी सी लोई ले ली है और लोई को इसे हमें रख देना है इसमें और फिर अच्छे से प्रेस करना है। देखते हैं प्रेस होने के बाद जो पूड़ी है वो तैयार हुई कि नहीं। तो ये देखिए फ्रेंड, पूड़ी तो तैयार हो गई है लेकिन थोड़ी सी मोटी है। तो चलिए इसे poorimaker में एक बार और प्रेस करके देखते हैं, क्या पता आपकी बार पतली हो जाए। तो ये देखिए आपकी बार ये है पूड़ी जैसी शेप तो आ गई है अब इसमें, और ये पूड़ी जो है ये पतली भी हो गई है। लेकिन ये मुझे लगता है उन लोगों के लिए यूज़फुल है जिन्हें बिल्कुल भी पूड़ी बेलना ही नहीं आता। हम जैसों के लिए तो ये यूज़फुल नहीं है, क्योंकि जितनी देर में हम इसे प्रेस करके बना रहे हैं उतनी देर में तो हम बेल कर इससे ज़्यादा स्पीड में बना लेंगे। तो poorimaker तो मुझे इतना पसंद नहीं आया इसका, लेकिन अगर किसी को बिल्कुल भी पूड़ी बनानी ही नहीं आती तो वो इसका यूज़ कर सकता है। अब चलिए देखते हैं इसका जो गुजिया मेकर है वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर मैंने ये पूड़ी रख दी है और मैंने फिर से पॉलीथीन लगा ली है क्योंकि ये जो इसके नीचे वाला पार्ट है उसमें पूड़ी जो है वो चिपके नहीं। और मैं अब इसमें थोड़ी सी स्टफिंग भर रही हूँ। स्टफिंग भर के चलिए गुजिया बनाकर देखते हैं गुजिया बनती भी है कि नहीं बनती है इससे।
तो ये हमने अच्छे से प्रेस कर लिया है और अब हम इसे खोल कर देखते हैं। तो एक्स्ट्रा पार्ट इसमें जो है उसे हम रिमूव कर देंगे। तो ये जो गुजिया मेकर है, इससे जो गुजिया बन रही है बहुत ही छोटी बन रही है और इसके जो ये साइड्स हैं ये खुले भी रह रहे हैं, ये हमें हाथ से लॉक करना पड़ेगा। तो ये उतना एफिशिएंट नहीं है जितना कि Gujiya Maker होना चाहिए। तो नॉर्मल जो मार्केट से Gujiya Maker मिलता है उसको मंगा के आप यूज़ कर लीजिए। इसका Gujiya Maker तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। तो मेरी तरफ से तो इस प्रोडक्ट के लिए एकदम बिग नो है। आपको ये प्रोडक्ट कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं।